Hello students, आइए इस वीडियो में हम लोग हाइड्रोलिक सब्जेक्ट्स के चैप्टर hydrostatic pressure के अंतर्गत आज का जो टॉपिक हम देखने वाले हैं, आज का जो टॉपिक है वह total pressure on inclined surface, नत समतल पर संपूर्ण दाब हमें निकालना है। पिछले वीडियो में हम लोगों ने क्षैतिज समतल पर संपूर्ण दाब निकाला, फिर वर्टिकल प्लेन पर संपूर्ण दाब निकाला। अब हम लोग नत समतल पर संपूर्ण दाब निकालेंगे। नत का मतलब ये है झुका हुआ है, जैसे ये क्या है, हॉरिजॉन्टल सरफेस है, हॉरिजॉन्टल प्लेन पर हमने संपूर्ण दाब निकाला है कि इस प्रकार से अगर कोई समतल है तो इस पर कितना संपूर्ण दाब निकलेगा, इसको हमने निकाल लिया। फिर हमने निकाला कि वर्टिकल प्लेन है, अगर इस प्रकार से है तो इस पर कितना दाब आएगा, हम लोगों ने इसको देख लिया। अब हम क्या करेंगे, अब इंक्लाइंड है सरफेस है, इंक्लाइंड का मतलब कुछ इस प्रकार से ये झुका हुआ है, द्रव के भीतर किस प्रकार से है, इस प्रकार से यह झुका हुआ है। अब हमें फाइंड करना है कि इस सरफेस पर, ये जो झुका हुआ सरफेस है, इस सरफेस पर द्रव दाब यानी द्रव का संपूर्ण दाब कितना लग रहा है, इसी को हमें फाइंड करना है। तो आइए हम लोग अब इसको, ये चित्र बना हुआ है, यहाँ पर एक हमने समतल रखा हुआ है, ठीक है, जो स्वतंत्र तल से क्या कर रहा है, यह थीटा कोण बना करके यह रखा हुआ है। तो आइए हम लोग करते हैं कि माना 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 एक समतल एक समतल द्रव के भीतर रखा गया है जिसका क्षेत्रफल कितना है, क्षेत्रफल हम कैपिटल ए मान लेते हैं, और जिस द्रव में रखा गया है उस द्रव का हम घनत्व तो क्या मान लेते हैं, डेंसिटी रो मान लेते हैं। तो द्रव का द्रव का घनत्व डेंसिटी क्या है, रो है। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं जो यह समतल है इसका जो गुरुत्व केंद्र है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, वह ऊर्ध्वाधर स्वतंत्र तल से क्या है, एक्स बार गहराई पर है, ठीक है, एक्स बार गहराई पर। और यहाँ पर टी टी अक्ष से गुरुत्व केंद्र की दूरी जो है वाई बार है। तो इसको हम लिख लेते हैं कि स्वतंत्र स्वतंत्र तल से तल से गुरुत्व केंद्र की गुरुत्व केंद्र की गहराई गहराई हम मान लेते हैं एक्स बार है। इसी प्रकार से टी टी अक्ष जो ये एक्सिस हमने लिया है, यहाँ से दूरी कितनी हो जाएगी, तो टी टी अक्ष से अक्ष से गुरुत्व केंद्र की दूरी हम क्या मान ले रहे हैं, वाई बार मान ले रहे हैं। ठीक है, अब हम क्या कर रहे हैं कि एक पट्टी ले रहे हैं एम एन, यहाँ पर एक पतली सी पट्टी ले रहे हैं एम एन। तो हम यहाँ पर कर रहे हैं, माना एक पतली पट्टी का क्षेत्रफल कितना है, हम मान ले रहे हैं डी ए है। अब इस पतली पट्टी का स्वतंत्र तल से गहराई कितनी है, एक्स है। अब पट्टी की स्वतंत्र तल से गहराई हम मान ले रहे हैं एक्स है। ठीक है, गहराई क्या है, एक्स है। और टी टी एच से दूरी क्या है, तथा टी टी अक्ष से डी ए की दूरी जो एम एन है इसकी दूरी क्या है, वाई है। ठीक है, अब चूंकि यह स्वतंत्र तल से थीटा कोण बना रहा है तो हम क्या कर रहे हैं, एक त्रिभुज यहाँ पर देख रहे हैं, त्रिभुज बन रहा है इस प्रकार से देख रहे हैं, इस प्रकार से बन रहा है। ठीक है, यहाँ पर थीटा कोण है, ए वाला एक्स है और ए वाला वाई है। तो यहाँ पर साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, साइन थीटा बराबर हम देख रहे हैं कि जो ये एक्स वाला क्या है, ये लंब है और ये क्या है, कर्ण है। तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं कि हम त्रिभुज मान ले रहे हैं इसको ए बी सी। ठीक है, ऐसे त्रिभुज ए बी सी से, ठीक है, त्रिभुज ए बी सी से हम क्या कर रहे हैं, ले ले रहे हैं साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, एक्स अपान वाई, या हम इसको लिख सकते हैं x बराबर y sine theta लिख सकते हैं। अब इसी प्रकार से हम ये वाला जो है गुरुत्व केंद्र वाला, इसको भी हम लिख सकते हैं कि x बार बराबर y बार साइन थीटा। ठीक है, अब हम संपूर्ण अब हम क्या कर रहे हैं, इस पट्टी पर दाब तीव्रता ज्ञात कर रहे हैं। तो डी ए क्षेत्रफल पर दाब तीव्रता, दाब तीव्रता कितना हो जाएगा, दाब तीव्रता क्या हो जाता है, रो जी एच, यानी यहाँ पर x है, रो जी एक्स हो जाएगा। लेकिन अब x के जगह पर हम x बराबर y sine theta लिख सकते हैं, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं rho g y sine theta. तो इस प्रकार से डी ए क्षेत्रफल पर दाब तीव्रता रो जी एक्स, तो यहाँ पर x बराबर हम देख रहे हैं y sine theta है, तो x बराबर के जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, y sine theta हमने लिख दिया, तो rho g y sine theta हो गया। अब हम इस वाले समतल सतह को मिटा दे रहे हैं, आप बना लीजिएगा। यहाँ पर ये तो हमने डी ए क्षेत्रफल पर दाब तीव्रता ज्ञात की कर लिया। अब संपूर्ण दाब हम इस छोटे से पट्टी पर हम संपूर्ण दाब फाइंड कर ले रहे हैं। तो डी ए क्षेत्रफल पर संपूर्ण यानी टोटल प्रेशर, संपूर्ण दाब, संपूर्ण दाब बराबर क्या होता है, दाब तीव्रता गुणे क्षेत्रफल। तो दाब तीव्रता क्या है, rho g y sine theta into क्षेत्रफल क्या हो जाएगा इसका, डी ए। ठीक है, तो ये संपूर्ण क्षेत्रफल यानी डी ए पर क्या निकल गया, दाब तीव्रता। अब इस ऐसी ही बहुत सी पट्टियां होंगी, ऐसी ही बहुत सी पट्टियां होंगी, तो हम इसका अगर समाकलन कर दें तो हमें संपूर्ण सतह पर दाब तीव्रता फाइंड हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम क्या करेंगे, अब अब इसी प्रकार से संपूर्ण सतह पर सतह पर संपूर्ण दाब संपूर्ण दाब हम क्या कर रहे हैं, इसका समाकलन कर दें, इसका समाकलन कर दें rho g y sine theta d A. ठीक है, तो यहाँ से हम क्या कर रहे हैं, तो रो जी, और यहाँ पर साइन थीटा बाहर आ जाएगा y into D A. हम देख रहे हैं जो y into D A है वह इस छोटे से पट्टी का टी टी अक्ष के परितः क्षेत्रफल आघूर्ण है। तो ये क्या है, y into D A क्या है, y into D A T T T T अक्ष के परितः के परितः क्षेत्रफल आघूर्ण है। क्या है, क्षेत्रफल आघूर्ण या घूर्ण बोलते हैं, क्षेत्रफल घूर्ण है। ठीक है, अब ये किसका है, ये डी ए क्षेत्रफल का है, जो छोटा सा पट्टी है उसका हम टी टी अक्ष पर अगर हम संपूर्ण इस अगर हम क्या करें इस संपूर्ण जो ये सतह है इसका हम टी टी अक्ष के परितः संपूर्ण दाब संपूर्ण जो है कि घूर्ण निकालेंगे तो उसका मान कितना हो जाएगा, तो उसका मान यानी कि टी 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 अक्ष के परितः परितः संपूर्ण पृष्ठ का संपूर्ण समतल का समतल का आघूर्ण हम निकाल लेंगे, संपूर्ण सतह का आघूर्ण आघूर्ण क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो यह है क्योंकि इसके गुरुत्व केंद्र से लिया जाएगा तो वाई बार हो जाएगा, वाई बार, और इसका जो क्षेत्रफल है वह क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं कि ये जो है कि डी, तो इस प्रकार से क्या हो जाएगा, Y into D A equal to Y bar into A के बराबर हो जाएगा। अब हम क्या करें, इसका मान क्या कर दे रहे हैं, यहाँ पर रख दे रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, टोटल प्रेशर P बराबर क्या हो जाएगा, rho g sine theta Y bar A हो जाएगा। या हम इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, इसको इस हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, rho g A Y bar sine theta, यहाँ पर लिख सकते हैं। अब वाई बार साइन थीटा का मान हम यहाँ से लिख लें ले लें, देख रहे हैं यहाँ पर वाई बार साइन थीटा का मान क्या है, एक्स बार। तो इस प्रकार से क्या हो जाएगा, P बराबर P बराबर rho g x bar A। तो इस प्रकार से हमने नत समतल पर भी फाइंड कर लिया total pressure कितना आ रहा है, rho g x bar A. तो इस प्रकार से हमने देखा समतल सतह पर भी कितना आ रहा था, rho g x bar A, और ऊर्ध्वाधर वर्टिकल प्लेन पर भी कितना आ रहा था जो total pressure rho g x bar A, और नत समतल पर भी पर भी इतना ही आ रहा है। तो इसका मतलब है अगर हमें किसी भी समतल पर संपूर्ण दाब ज्ञात करना हो तो द्रव का घनत्व, गुरुत्व केंद्र की जो गहराई है वह मालूम हो जाए और जो गुरुत्वाकर्षण बल वहाँ का मालूम हो जाए और उस पृष्ठ का क्षेत्रफल मालूम हो जाए, तो हम उस पृष्ठ पर जितना संपूर्ण दाब लग रहा है फाइंड कर सकते हैं। हमें उम्मीद है कि आपको यह समझ में आ गया होगा। अगर कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए। और civil engineering स्टूडेंट्स के लिए, चाहे वो सेकेंड ईयर के हों, फर्स्ट ईयर के हों या थर्ड ईयर के हों, अगर उनको किसी भी सब्जेक्ट में कोई भी दिक्कत हो रहा है तो वो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपना जो प्रॉब्लम है वह भेज सकते हैं और उसका सलूशन पा सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। फिर हम अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।